CCS University की वेबसाइट पर एक तारिक को दो नोटिस आए जिसमें पहले नोटिस में बताया उन्होंने की LLB और BSC की मतलब LLB की तो 4th सेमेश्टर की और BSC Agriculture की D296 की जो परिक्षा थी वो पोस्पोन कर दी गई थी ये परिक्षा जो है पुरानी तित्री 3 अगस्थ है और नई तित्री 13 अगस्थ मतलब 3 अगस्थ की पेपर जूपत है ये पोस्पोन होके 13 अगस्थ को होना था शुरू में तो बस इनका आया था कि LLB और BSC Agriculture के तीन तारिकों होने वाले परिक्षा पोस्पोन कर दिये गए है ये था और नीचे लिखा हुआ है सबसे लाश्ट में लाइन कि दिनांक 4 अगस्थ एवं उसके पश्चात का कारेकरम ये थावत रहेगा मतलब 4 अगस्थ का पेपर अगर है आपका इनी क्लास का तो सेम रहेगा और उसके आगे जितने भी पेपर है वो सेम रहेगे सिर्फ तीन तारिक का पोस्पोन है जो कि 13 को होगा इसके तुरंत बाद एक तारिक को ही एक नोटिस और रिलीज किया गया जिसमें उन्होंने बताया कि जो इसमें आई जाएंगी यह आया ठीक है उसके बाद अभी थोड़ी देर पहले मजब दो तारिक को थोड़ी देर पहले ही यह नोटिस आया इसमें इन्होंने बताया कि जितनी भी परिक्साएं हैं वो सब पोस्पोन कर दी गई है तीन तारिक को और चार तारिक से आगे वाली सारी यह अथावत रहेगी और जो तीन तारिक वाली है परिक्सा वो होगी 13 अगस्त को पूर्व निर्धारित पाली एवं परिक्सा केंद्रों पर अब इसको आराम से पोस करके पढ़ लेना इसके रिगार्डिंग अगर कुछ भी सवाल हो कुछ भी पूछना हो तो कोमेंट करन कोशिश करेंगे आपके सवालों के रिपलाई करने की वीडियो के डेस्क्रिप्शन में टेलिग्राम ग्रूप की लिंग के जोइन कर देना कि जैसे ही छोट इमोटी अपडेट आती है तुरंट सबसे पहले आपको टेलिग्राम पे सूचीत किया जाता है